हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल होम एंटेटेन्मेंट पे आज हम अपने वीडियो में आपको बताएंगे आलू की टिक्की वाली पकोडी बनाने के बारे में इसके लिए सबसे पहले आपको आलू को बॉयल कर लेना है उसको छील देना है छीलने के अजवाइन छोटे चिमेस से एक शिमच एक चिमच जीरा अद्रक कर दुकस की वी नमक स्वादा अनुसार और आमचूर पाउडर आमचूर पाउडर हमने एक चिमच लिया है अब इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसकी टिक्की तयार कर लेंगे इस तरह से हम सारी टिक्कियों को बना लेंगे चलिए अब इसके लिए हम बेशन तयार कर लेते हैं बेशन तयार करने के लिए सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे और इसमें डालेंगे चने का गरम मसाला एक चीमच नमक स्वादा अनुसार और थोड़ा सा पानी आड़ करेंगे पानी हमेशा थोड़ा थोड़ा आड़ करेंगे पानी आड़ करने के बाद में हम इसमें डालेंगे दो बड़े चमाच चावल का आटा अब इसमें डालेंगे दो बड़े चमाच चावल का आटा चावल का आटा हमारी पकोड़ी को बहुत ही कुरकुरा बना देता है इसलिए हम इसमें चावल का आटा एड़ करते हैं आप चाहें तो सूजी भी एड़ कर सकते हैं अब इसको अच्छे से फेंट लेंगे देखिए एच्छि से तैयार हो चुका है अब इसमें आप्टिकीग देखिए अच्छिर इसका पेशन आप थोड़ा मोटा ही रखिए गए चलिए हमकराई में इसको डालते हैं दिखि हमारा तेल गरम हो चुका है अब इसमें हम अपने अलो की टिकी वाली पकोरी को डालेंगे इसी तरह से हम सारे पकोर्यों को इसमें डाल देंगे इस तरह से सारे पकोर्यों को डाल देंगे और धीरे धीमे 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 से पलट देंगे इस तरह से पलट देंगे दूसरे तरह भी इसी तरह से पका लेंगे इस तरह से आप सारे पकोर्यों को पलट जब यह दोनों साइट से अच्छे से पक जाएं तो इसे निकाल लीजिएगा देखिए दोस्तों त्यार है हमारे आलू की टिक्की वाली पकॉरी एक्टम देशी स्टाइल में हमने बना है बहुत ही जट परपंती और बहुत ही टेस्टी होती है खाने में आप इस तरह से करेंगा अगर आप मैं चैनल पर नहीं हैं तो सब्सक्राइब करना मद भूले गाता है कि वेरी मास वाचिंग माई वीडियो बाबाए तो